महराफ्ट में कॉंग्रेस NCP और शिवसेना की सरकार बनने का रास्ता करीब करीब साफ होने के बाद अप्रदेश की नए CM को लेकर अटकलो का बाजार गर्भ हो गया है उदर शिवसेना प्रवकता और राज्यसबासांसर संजे राहुत की माने तो शिवसेना की CM पर सबकी सहंती बनी है और पाँस साल तक शिवसेना का ही CM रहेगा बकोर राहुत आने वाले दो दिनों में CM का नाम तैख हो जाएगा ऐसे में आये जानते हैं कि आखिर शिवसेना में वो कौन से तीन नाम है जो CM की रेस में बताए जा रहा है सूत्रों की माने तो महराश्ट के अगले मुख्यमंत्री उद्धव ठाकर ही होंगे दरसल शिवसेना ही नहीं बलकि कॉंग्रेस और NCP भी यही चाहती है कि महराश्ट की कमान उधव ठाकरे जैसे अनुभवी नेता के हातों में दे जाए क्योंकि आधित्य ठाकरे को राजनीती का गहरा अनुभव नहीं है उनके CM बनने से बाकी दोनों दलो के सीनियर नेता जो मंत्री बनेगे वो अधित्य के साथ असहिज महसूस कर सकते हैं उधर अगर ऐसे हालात में शरत पवारों सोनिया गादी को साथ कर सरकार बना सकते हैं तो पांस साव तक महराश्ट की सरकार चला भी सकते हैं इसलिए सुत्रों का खेना है कि महराश्ट के अग्रे मुख्य मंत्री उधर ठाकर ही होगी संजे राउत ने भी अपने एक वयान में कहा है कि शिवसेना चाहती है कि उधर ही सरकार की कमान संभाले खब्रों की माने तो अगर मुख्य मंत्री पत के लिए शिवसिना प्रमुक उधव ठाकरे नहीं मानते तो पार्टी के राज्य सभासांसर संजे राउत इस पत पर काविश हो सकते हैं जानकारी के मताबिक शिवसिना में उधव ठाकरे के बाज सीम पत की रेश में संजे राउत की आगे चल रहे हैं प्रदेश में इन दिनों शिवसिना की ओर से जो चहरा सबसे अधित भाग दौट कर रहा है वो चहरा संजे राउत का ही है राउत फिल्हाल पार्टी प्रवक्ता और राजे सभासांसद हैं अगर उद्दव रिमोट कंट्रोल से सरकार चलाना चाहें तो संजे राउत सबसे मुफित होंगे और नमबर 3 एकनाथ शिंदे एकनाथ शिंदे भी शिवसिना के ओर से सियन पत के बड़े दावेदार हैं महराश की राजनीती के साथ साथ एकनाथ शिंदे शिवसिना में भी एहम नाम है यही वज़े है कि चुनाम नतीजे आनी के बाद उन्हें विधायक दलकाने ताचुना गया है अगर उद्व ठाकरे परिवार वाद को छोड़ कर पार्टी हिट की सोचेंगे तो बेशक ही वो एकनाथ शिंदे को मुख्य मंत्री पत के लिए प्रसकावित करेंगे ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि इन तीनों में से किसे प्रदेश में बनने वाली नई सरकार की कमान होती है इंडिया नियूस वादिर की रिपोर्ट